हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के एक इम्पोर्टेंट चैप्टर प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन के इम्पोर्टेंट प्रश्न को देखेंगे, जहां से आपके बोर्ड के एग्जाम में हर साल इस टॉपिक से प्रश्न बनते हैं। फ्रेंड्स, आज आप सभी को एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं, जिसमें हम लेंस की क्षमता से जो आपके सवाल बनते हैं और अपवर्तनांक से आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल आते हैं, उन्हीं सवालों को इस वीडियो में देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, ऐसे सवाल है कि 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में 100 परसेंटेज जो आज प्रश्न करवाने वाले हैं वही प्रश्न आने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज ये पार्ट थ्री है। इसके पहले आप सभी को पार्ट वन देखिए, यहाँ पे पार्ट वन और पार्ट टू अपलोड कर दिए हैं। ठीक है, जिसमें पार्ट वन में आपको दर्पण से संबंधित सवाल और पार्ट टू में आपको लेंस से संबंधित सवाल जो बनते हैं बोर्ड के एग्जाम में आप सभी को हल करा चुके हैं। फ्रेंड्स, आज हम लेंस की क्षमता से जो सवाल बनते हैं और अपवर्तनांक से संबंधित जो सवाल बनते हैं आपके बोर्ड के एग्जाम में आते हैं, आज उन्हीं सवालों को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट numerical है। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स देखिए, आपका ये पहला सवाल जो है, इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। फ्रेंड्स देखिए, प्रत्येक सवाल को हल करेंगे और एक सिंपल भाषा में बताएंगे, जिससे आपको इस वीडियो के देखने के बाद आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम सवाल को हल करने में नहीं रहेगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, सवाल जो आपका है कि किसी लेंस की क्षमता माइनस टू डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी कितनी है तथा लेंस किस प्रकार का है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको फोकस दूरी भी बताना है और साथ में आपको कौन सा लेंस इसमें प्रयोग किया गया है उसको भी बताना है। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको इस सवाल को कैसे हल करेंगे आप ध्यान से देखिए। पहले फ्रेंड्स, आप जब भी सवाल मिलेगा तो इस प्रकार से हल लिखिएगा। लिखने के बाद फ्रेंड्स देखिए, आपसे पूछा क्या है और दिया क्या है। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे लेंस की क्षमता दिया है और फोकस दूरी पूछ रहा है। देखिए फ्रेंड्स, लेंस की क्षमता को पी से दिखाते हैं, पी इक्वल टू होता है वन अपान एफ। देखिए फ्रेंड्स, इस फार्मूले का प्रयोग तब करते हैं जब फोकस का मा-, माप मीटर में दिया होता है। ठीक है, इसके अलावा फ्रेंड्स क्या होता है, यहाँ पे एक फार्मूला इसका और होता है, या ये फार्मूला लगाते हैं सौ बटा की एफ, जहाँ एफ जो होता है किसमें होना चाहिए, सेंटीमीटर में होता है, तो ये फार्मूला लगता है। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स, सवाल को हल करने से पहले कुछ बेसिक कंसेप्ट बता देते हैं। देखिए आप ध्यान दीजिएगा, जब फोकस आपका फोकस दूरी यदि एफ का मान हल करते समय ऋणात्मक आता है तो वो मान आपका कौन सा लेंस होता है, उत्तल, अरे अवतल लेंस होता है। कौन सा, अवतल लेंस। इसको ध्यान दीजिएगा, जो बता रहे हैं फ्रेंड्स इसको ध्यान दीजिएगा, कौन सा लेंस होता है, अवतल लेंस। इसके अलावा फ्रेंड्स यदि हल करते समय एफ का मान प्लस में आ जाता है, किसमें, प्लस में, तो वो होता है आपका उत्तल लेंस। बस ये दो पॉइंट को आप याद रखिए, आप सवाल सिंपल तरीका से हल कर लेंगे, ठीक है, उत्तल लेंस अवतल लेंस, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को कैसे हल करते हैं। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे दिया है कि क्षमता दिया है माइनस टू डायोप्टर। क्षमता का मतलब होता है ये पी का मान दिया है, ठीक है, तो पी की जगह आप कितना रखेंगे, माइनस टू रखेंगे। वन, देखिए यहाँ पे क्या करते हैं कि सेंटीमीटर में लगाते हैं, तो ये इस फार्मूले का प्रयोग करेंगे सौ बटा के एफ, ये जो रहेगा एफ किस में रहेगा, सेंटीमीटर में रहेगा, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को पूरा हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपको एफ का मान ज्ञात करना है तो क्या करेंगे, एफ को इधर कर लेंगे और सौ बटा के माइनस दो इधर आ जाएगा, ठीक है, माइनस दो है। देखिए दो का भाग देंगे कितना आएगा, पचास आएगा, या माइनस है तो माइनस कितना आएगा, ये सेंटीमीटर में आ जाएगा। किसमें आएगा फ्रेंड्स, जब इस फार्मूले का प्रयोग करेंगे तो एफ का मान सेंटीमीटर में आएगा। जैसे ही एफ का मान सेंटीमीटर आया तो इसका मतलब आपका फोकस दूरी कितना हो गया, पचास सेंटीमीटर। और यहाँ पे लेंस कौन सा होगा, तो देखिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पे पूछा ना तथा लेंस किस प्रकार का है, तो जैसे ही यहाँ पे माइनस आएगा एफ का मान तो आप आंसर में लिखिएगा, देखिए इस प्रकार से, ठीक है। देखिए कैसे लिखना है आपको, लिखिएगा ये लेंस किस प्रकार का है, तो माइनस अभी पता कि जब माइनस रहेगा तो कौन सा लेंस रहेगा आपका, अवतल लेंस। यहाँ पे लिखेंगे कि अवतल लेंस होगा, कौन सा लेंस होगा, अवतल लेंस होगा, ठीक है। और एफ का मान कितना आया फ्रेंड्स, माइनस पचास सेंटीमीटर आया है, ठीक है। देखिए कितना सिंपल है फ्रेंड्स आपका ये आसान आसान, देखिए कितना आसान है, ठीक है। ये आपके बोर्ड के एग्जाम में फ्रेंड्स हर हर साल पूछता है, ठीक है। तो आपके 2024 का जो बोर्ड का एग्जाम होने वाला है उसमें भी ये सवाल हंड्रेड परसेंटेज आने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको टोटल पाँच क्वेश्चन कराएंगे जिसमें आपको लेंस की क्षमता से संबंधित और अपवर्तनांक से संबंधित सभी सवाल होंगे, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अब दूसरे नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने दूसरा नंबर का सवाल है, इसको ध्यान दीजिए आप। देखिए उसी प्रकार से सवाल है। देखिए क्या है कि कोई डॉक्टर प्लस एक दशमलव पाँच डायोप्टर क्षमता का संशोधन लेंस निर्धारित करता है, लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। फोकस दूरी देखिए यहाँ पे भी ज्ञात करना है। निर्धारित लेंस अभिसारी है अथवा अपसारी, यहाँ पे आपको बताना है कि जो लेंस होगा आपका अभिसारी होगा या अपसारी होगा। देखिए फ्रेंड्स जब सवाल को हल कीजिएगा तो पहले यहाँ पे आप लिखिएगा हल। हल लिखने के बाद अभी सिर्फ फ्रेंड्स आपको ऊपर बताए हैं कि पहले यहाँ पे क्या लिखिएगा, formula F equal to hundred by यफ यह किसमें होगा, मीटर, अरे सेंटीमीटर में होगा। किसमें होगा, सेंटीमीटर में। जब सेंटीमीटर में होगा तो ये या स्केल ऑफ वन अपान यहाँ पे यफ मीटर में लगाइएगा, ये मीटर में। देखिए फ्रेंड्स आपको एक सेंटीमीटर वाला निकाल के बता चुके हैं। अब आपको जैसे मीटर में निकालना रहेगा तो कैसे निकालेंगे, इस फार्मूले का भी प्रयोग करके आप आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो दोनों फार्मूले में से किसी या इसका प्रयोग कीजिए या इसका, दोनों फार्मूले से किसी का प्रयोग करेंगे आपका आंसर करेक्ट होता है, ठीक है, उसमें गलती नहीं होता है। यहाँ भी देखिए पी, ये जो क्षमता दिया रहता है, देखिए क्षमता दिया डायोप्टर ना, तो ये किसका मान होता है, पी का मान होता है। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। तो पी के जगह कितना रखना है, एक दशमलव पाँच बराबर एक बटा के यफ मीटर में है, यहाँ पे मीटर में लगाइए, कितना हो जाएगा, यफ क्या दिया, यफ ज्ञात करना है ना, देखिए यफ तो ज्ञात करना है, लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना है। अब इस सवाल को देखिए कैसे हल करते हैं। यफ को इधर लाइए, यफ बराबर हो जाएगा एक बटा के एक दशमलव पाँच। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से एक दशमलव पाँच के देना तो दशमलव हटाइए तो यहाँ पर ऊपर हो जाएगा दस बटा के पंद्रह हो जाएगा। अब इसको कटा देखिए पाँच दुना के दस, पाँच तिहाई पंद्रह, यानी दो बटा के तीन, भाग दे लीजिए, भाग देंगे तो जीरो दशमलव तीन छः ये मीटर में आ जाएगा। किसमें आएगा, फोकस दूरी मीटर में हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको बताया एक सेंटीमीटर में निकाल के बता दिए हैं, जैसे ऊपर वाले सवाल को एक सेंटीमीटर में निकला है, यहाँ पे आपको मीटर में निकाल के बता दिए। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आप एक चीज़ ध्यान देंगे तो एफ का मान किसमें आया है, प्लस है ना, जब प्लस है तो अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आंसर क्या होगा आपका, आपका फोकस दूरी ये हुआ कि जीरो दशमलव छः छः मीटर हुआ। अब जब प्लस आएगा फ्रेंड्स, तो जब प्लस आता है तो आपका कौन सा लेंस होता है, उत्तल लेंस। तो यहाँ पे देखिए आपका आंसर हो जाएगा, लेंस कौन सा होगा, उत्तल लेंस, ठीक है। अब फ्रेंड्स आप सभी को पढ़ाते समय बताए थे कि उत्तल लेंस को ही क्या कहते हैं, उत्तल लेंस को ही हम अभिसारी लेंस कहते हैं। क्या कहते हैं, अभिसारी लेंस। उत्तल लेंस को ही क्या कहते हैं, अभिसारी लेंस, ठीक है, समझ में आ गया होगा। फिर इसके बाद देखिए यफ बराबर क्या लिख देंगे, कामा करके लिख दीजिएगा जीरो दशमलव छः छः मीटर, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स आपको दोनों तरीका बता दिए, सेंटीमीटर में निकालना होगा तो ये फार्मूला प्रयोग कीजिएगा, सॉरी दोस्तों मीटर में निकालना है तो ये फार्मूला, और सेंटीमीटर में निकालना है तो बस यहाँ पे क्या कर लीजिएगा, सौ बटा के एफ कर लीजिएगा, ठीक है। आपको दोनों सवाल इसलिए बता दिए हैं कि आपका कन्फ्यूजन दूर हो जाए, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका तीसरा नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि वायु के सापेक्ष जल तथा कांच के अपवर्तनांक क्रमशः चार बटा के तीन एवं तीन बटा के दो है। जल का कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे आप देखिए। देखिए पहले तो यहाँ पे हल लिखा कीजिए। हल लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, पहले देखिए क्या दिया है, वायु के सापेक्ष जल, ठीक है, पहले वायु के सापेक्ष दिया तो पहले यहाँ पे देखिए वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, ठीक है, जल का अपवर्तनांक। देखिए अपवर्तनांक का सवाल है फ्रेंड्स, में लेंस का दो सवाल बताए हैं, अब यहाँ पर अपवर्तनांक का देख लेते हैं, ठीक है। तो वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, तो देखिए वायु के सापेक्ष किया है तो यहाँ पे ए, देखिए लिखने का तरीका देखिए ए एन जल है डब्ल्यू डब्ल्यू सी, पढ़ाते समय आपको बताया था कि इसको दिखाना रहेगा तो ए एन डब्ल्यू से दिखाइएगा। कितना दिया है, चार बटा के तीन दिया है, ठीक है। इसी प्रकार देखिए वायु के सापेक्ष जल का दिया है, फिर वायु के सापेक्ष यहाँ पे कांच का भी दिया है, तो यहाँ पे लिखिएगा वायु के सापेक्ष, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, अपवर्तनांक। देखिए ये वायु दिया है ना तो ए लिखेंगे एन, और कांच दिया है तो कांच के लिए जी होता है, ठीक है। कितना दिया है, तीन बटा के दो दिया है, तो यहाँ पे तीन बटा के दो कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स पूछ क्या रहा है, जल का कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक पूछ रहा है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपसे पूछ रहा है जल का कांच के सापेक्ष अपवर्तन, इन यहीं पे शब्द में ध्यान देना है फ्रेंड्स। यदि आप यहाँ पे मिस्टेक करते हैं सवाल आप गलती कर देंगे। इसका मतलब हुआ जल का कांच, यानी कांच के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक पूछ रहे हैं। देखिए यहाँ कांच के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, इसका मतलब हुआ, देखिए <clears throat> यहाँ पे लिखिएगा जल का कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक, ठीक है। अब यहाँ ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, अब इस सवाल में ध्यान दीजिए, यहाँ कांच के सापेक्ष है, ठीक है। तो कांच को किससे दिखाते हैं, जी से ना, तो पहले जी पहले लिखिएगा, ठीक है, एन डब्ल्यू, इसलिए कि कांच के सापेक्ष जल है ना, तो जी एन डब्ल्यू हो जाएगा। अब देखिए इसका फार्मूला कैसे बनता है फ्रेंड्स, यहीं पे ध्यान देना है। जो पहले रहता तो लिखेंगे A N W upon, A N W upon G है ना, तो यहाँ पर लिखे क्या लिखेंगे ए एन जी लिख लेंगे, ठीक है। अब मान रख लीजिए ए एन डब्ल्यू का मान देखिए फ्रेंड्स कितना दिया है, चार बटा के तीन दिया है, अपान ए एन जी का मान कितना दिया है, तीन बटा के दो, तो तीन बटा के दो कर लीजिए। अब फ्रेंड्स देखिए चार बटा के तीन, आपको पता है कि नीचे का जब भिन्न ऊपर जाता है, यहाँ गुणा का चिन्ह बनाते हैं, ये पलट जाता है, यानी कि दो बटा के तीन हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हल कीजिए, देखिए चार का दो में करेंगे चार दूना के आठ, तीन का तीन में करेंगे तितली के नौ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका जल का कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक कितना होगा, आठ बटा के नौ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका मतलब ये हुआ कि आपका कांच के सापेक्ष यानी कि ग्लास के सापेक्ष वाटर का अपवर्तनांक आठ बटा के नौ, या इसी को हिंदी में कहेंगे कि जल कांच के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक कितना हुआ, आठ बटा के नौ। देखिए यहाँ पे आंसर लिखना होगा तो अच्छे प्रकार से इस तरह आंसर लिखिएगा। देखिए पूरा सवाल बता देना फ्रेंड्स कि आपको बोर्ड के एग्जाम में इस सवाल को लिखते समय आपसे गलती ना हो।
जी एन डब्ल्यू बराबर क्या लिखेंगे, आठ अपान नौ, ठीक है। इस तरह आप करके ब्लैक पेन से आप इसको लिख दीजिएगा इस तरह। देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से इन सवालों को हल किया जाता है, जैसे बताएं उसी प्रकार से आप हल कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स चौथे नंबर के सवाल को देखते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे चौथा नंबर का सवाल देखिए, जैसे आप लगाएं सवाल उसी प्रकार से चौथा नंबर का भी सवाल है। यह भी आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। पहले फ्रेंड्स देखिए सवाल को ध्यान से पढ़िएगा, दिया क्या है, दिया यही है कि जल में प्रकाश की चाल दो दशमलव दो पाँच गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड है। यदि जल का अपवर्तनांक चार बटा के तीन हो तो निर्वात में प्रकाश की चाल ज्ञात की। यहाँ ध्यान दीजिए, ये पूछा क्या है, निर्वात में प्रकाश की चाल। देखिए फ्रेंड्स आपको फिर एक बार बता देते हैं, अपवर्तनांक और लेंस की क्षमता से यहाँ पे जो सवाल हल करा रहे हैं, इन्हीं सवालों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल बनेगा, ठीक है। तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आप पूरा वीडियो एक बार देख लीजिए, आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएगा। फ्रेंड देखिए इस सवाल को हल करना है तो पहले यहाँ पे आप लिखिएगा हल। अब हल लिखने के बाद देखिए फ्रेंड इस सवाल को लगाएंगे कैसे। यहाँ पे दिया है जल में प्रकाश की चाल कितना दिया है, तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे जल में प्रकाश की चाल जो दिया है, पर लिख लेते हैं ना, क्या दिया है, जल में प्रकाश की चाल। देखिए इसको किससे दिखाते हैं, जल में प्रकाश की चाल, चाल को किससे दिखाते हैं, भी से, और जल है तो डब्लू दिखा दीजिए। यानी जल में प्रकाश की चाल कितना दिया है, दो दशमलव दो पाँच गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकंड दिया है, ठीक है। इस तरह दिखाते हैं जल में प्रकाश की चाल, किसको, वी डब्ल्यू से दिखाते हैं। और अपवर्तनांक, जल का अपवर्तनांक, अपवर्तनांक को देखिए फ्रेंड्स किससे दिखाते हैं, तो अपवर्तनांक को यन से दिखाते हैं ना। अपवर्तनांक किससे, चार बटा के तीन, ये हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स अब अपवर्तनांक बराबर फार्मूला क्या होता है ये याद होना चाहिए। देखिए यहाँ पर लिखिए अपवर्तनांक, अपवर्तनांक बराबर, यानी अपवर्तनांक को यन से दिखाते हैं। अब देखिए इसका फार्मूला बन जाता है सी अपान बी। यदि आप पढ़े होंगे, जितना आपको पढ़ाया है फ्रेंड्स, तो इसमें पता होगा अपवर्तनांक एन बराबर सी अपान बी। जो सी है वायु में प्रकाश की चाल, ये क्या है, वायु में प्रकाश की चाल है, और ये किसी माध्यम में प्रकाश की चाल है। समझ में आ गया होगा। इसका मतलब हुआ कि ये, ये देखिए ये क्या है आपका निर्वात, यानी सी का मतलब होता है निर्वात कहिए या वायु कहिए। तो चलिए लिख देते हैं, हिंदी लिख देते हैं जिससे आपको समझ में आ जाए। आप पढ़े भी होंगे और पढ़ाए थे तो आप पढ़े होंगे, ठीक है। देखिए ये निर्वात में प्रकाश की चाल, किसमें, निर्वात में प्रकाश की चाल, ठीक है। अपान, देखिए अब यहाँ पे जल दिया है ना, तो यहाँ पे लिखिए जल, जल में प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल, जिससे आपको समझ में आ जाए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एन का मान कितना दिया है, चार बटा के तीन दिया है ना, तो एन का मान यहाँ चार बटा के तीन रखिए। कितना रखेंगे, चार बटा के तीन। यहाँ सी का मान कितना दिया है, सी का मान आपको ज्ञात करना है, या निर्वात में प्रकाश की चाल ज्ञात करना, तो यहाँ सी रहने दीजिए। अपान भी का मान कितना दिया है, दो दशमलव दो पाँच गुणे दस पे आठ, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसी को आपको हल करना है, कैसे आप हल करेंगे। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे ये ऊपर नहीं होगा, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया हमसे लिखते समय, यहाँ पे होगा दस पे आठ, ठीक है। इसका तिर्यक गुणा करें, जब गुणा करेंगे तो चार गुणे दो दशमलव दो पाँच गुणे दस पे आठ होगा अपान, यहाँ पे कितना है तीन, ठीक है, और बराबर सी। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप हल करेंगे तो कैसे हल करेंगे, देखिए पहले ध्यान से देखिए आप। यहाँ पे देखिए सी बराबर लिख सकते हैं, देखिए चार का इसमें दो दशमलव दो पाँच में गुणा कीजिए, जब करेंगे देखिए चार पाँच बीस होगा, चार दूना के आठ दो दस होगा, और चार दूना के आठ, आठ एक कितना हो जाएगा फ्रेंड्स नौ हो जाएगा। देखिए दो अंक पे दशमलव, दो अंक पे दशमलव लगा लीजिए, और गुणे दस पे आठ, दस पे आठ लिखिए, अपान तीन है तो तीन। देखिए दशमलव के बाद ये जीरो का कोई मतलब नहीं है तो तीन से देखिए ये जीरो किस कोई मतलब नहीं होगा, हटा दीजिए इसको, तीन एकम तीन, तितली के नौ, तो सी बराबर कितना हो गया तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड। और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, क्या होगा ये आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए इस प्रकार से इस सवाल को भी आप लगा लीजिएगा ना, एक दो बार सवाल को लगाइएगा, यदि किसी प्रकार का डाउट रहता है मन में तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा, उसका हम आंसर जरूर देंगे आपको। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पांचवा नंबर का सवाल है जो आपका कुछ अलग प्रकार का, ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार सवाल पूछता है, कभी-कभी बहुविकल्पी में दे देता है। देखिए आप इस सवाल को कैसे हल करेंगे, पहले तो यहाँ पे लिखिएगा हल, और ये बहुत सिंपल सवाल है फ्रेंड्स, बस आप इसको ध्यान से देखिए। कह रहा है कि किसी लेंस की वस्तु की लंबाई, ठीक है, तथा उसके प्रति, देखिए यहाँ पे दिया है वस्तु की लंबाई तथा उसके प्रतिबिंब की लंबाई में एक अनुपात चार का अनुपात है, इस दशा में यू तथा v में अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स जब आपको आवर्धन का फार्मूला बताए थे तो उस समय आपको फार्मूला बताए थे, आपको याद भी होगा, ठीक है, आप ध्यान दिए होंगे तो आपको याद होगा। देखिए आपको फार्मूला क्या बताए थे, आवर्धन का फार्मूला बताते समय आपको कि क्या होता है, आवर्धन बराबर आवर्धन यम बराबर बताए थे H dash upon H V upon U, ये ध्यान में होगा आपके फार्मूला। देखिए फ्रेंड्स एच डैश जो है यहाँ पे ना, ये जो होता है प्रतिबिंब की लंबाई होता है, किसका होता है प्रतिबिंब। तो देखिए प्रतिबिंब की लंबाई को एच डैश से दिखाते हैं और वस्तु की लंबाई को एच से, वस्तु की लंबाई को एच से, प्रतिबिंब की लंबाई को एच डैश से। अब चलिए इस सवाल को बस आप हल कर लीजिए। यहाँ पे देखिए आपकी दिया है प्रतिबिंब की लंबाई, ठीक है, तो एच डैश है ना, वस्तु की लंबाई एच, इसी चीज़ को आपको ध्यान देखिए हम मान रखते समय बस आप ध्यान दीजिएगा, नहीं तो आप गलती कर देंगे। क्या है यहाँ पे एच डैश का मान कितना दिया है, पहले एच दिया है ना, यानी देखिए यहाँ पे दिया है एच अनुपात कितना दिया है, एच डैश एक अनुपात चार दिया है। यहाँ पे देखेंगे तो आपको स्पष्ट रूप से समझ में आएगा, क्योंकि देखिए पहले जो रहता है पहले रखते हैं और जो बाद में है तो बाद में रखते हैं एच डैश। तो देखिए एच डैश पहले है ना, अब क्या करेंगे, एच अपान एच डैश बराबर क्या हो जाएगा एक बटा के चार, जो कि यहाँ पे एच डैश ऊपर है ना तो इसको पलट दीजिए, यानी पलटेंगे भिन्न को इधर तो एच डैश अपान एच बराबर क्या हो जाएगा, ये भी भिन्न आपका पलट जाएगा, चार बटा के एक हो जाएगा। बताने का मतलब बस यही था फ्रेंड्स। देखिए एच डैश अपान एच बराबर जो होगा चार बटा के तीन होगा। अब यहाँ पे एच डैश अपान एच का मान कितना है चार बटा के तीन, तो पहले चार बटा के तीन रखिए, चार बटा के एक है ना दोस्तों, चार बटा के एक है तो चार बटा के एक रखिए बराबर किसका मान पूछ रहा है आपका बी अपान यू का, किसका मान है बी अपान यू का, यानी इसी में यू तथा भी में अनुपात ज्ञात कीजिए। यहाँ पे ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहले यू का दिया है फिर उसके बाद भी दिया है ना, तो इसको ध्यान दीजिएगा, तो भी तथा यू तथा भी में अनुपात पूछ रहे हैं ना फ्रेंड्स, तो देखिए यू आपको ऊपर होना चाहिए, यहाँ पे इस भिन्न को पलट दीजिए, यानी कैसे लिखेंगे यू अपान भी लिखेंगे, ये वाला भिन्न क्या हो जाएगा आपका पलट जाएगा एक बटा के चार हो जाएगा। देखिए एक बटा के चार होगा, ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा इसमें आपको पलट के दिया था इसलिए बता रहे हैं। अब देखिए इसको अनुपात में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, अनुपात में लिखना है फ्रेंड्स ना, तो ऐसे लिखेंगे। देखिए यू अनुपात भी बराबर एक अनुपात चार, और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा इसका आंसर होगा। सवाल छोटा था फ्रेंड्स, ठीक है, लेकिन इसमें आपको जो मान दिया था ना पलट के दिया था, इसीलिए इस सवाल को आप ऐसे समझिएगा कि जब भिन्न को पर एक, एक पक्ष का जो अनुपात होता है पलटा जाता है, दूसरे अनु-, दूसरे साइड का भी अनुपात बदल जाता है ना। तो इस तरह आप ध्यान में दीजिएगा और सवाल लगाते से ध्यान दिया कीजिए किसमें अनुपात पूछा है। तो यहाँ पे यू और भी का, यू पहले था और भी पहले था, तो यहाँ पे यू पहले होना चाहिए भी बाद में, कि आप एग्जाम में इस सवाल को गलती करके चले आएंगे। यह सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स देखिए आपके लेंस से संबंधित चाहे दर्पण हो, ठीक है, चाहे लेंस हो, लेंस जो सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है, या लेंस की क्षमता से आपके बोर्ड के एग्जाम में स-, क्षमता से भी आता है, इसके अलावा आपके अपवर्तनांक से आता है, अपवर्तनांक, ठीक है। ये सभी सवाल आपको देखिए, ये पार्ट वन में दर्पण से जो है पार्ट वन में दो तीन सवाल आपको हल कराए हैं, पार्ट टू में लेंस से संबंधित दो तीन सवाल हल करवाए हैं। इसके अलावा आज जो पार्ट थ्री था इसमें आपको पांच सवाल हल करा दिए, जैसे लेंस की क्षमता, अपवर्तनांक। तो जितने भी आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल बनते हैं सभी सवाल आपको हल करा चुके हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।